हलो फ्रेंड्स आप सब कैसे हो मैं पुष्पंजली तो आशा है कि आप सब अच्छे से होंगे देखिए अप राजिता में कितने सारे फ्लावर आए हैं जबकि दिसंबर का मंग चल रहा है अप राजिता एक बहुत इश्यूब पौधा है जो कि सभी के गार्डन में होता है तो इस विंटर सीजन में इसमें काफी ग्रोथ रुख जाती है जब तक पूरी तरह से सीत लहरी नहीं चलने लगती तब तक हम अपने पौधे को अच्छे से रख सकते हैं अगर हम कुछ टिप्स फालो करीं इसके लिए तो हमारा पौधा बहुत अच्छे से गार्डन में दिसंबर के लाश तक अच्छे से चल सकता है और भर भर के फ्लावर दे सकता है तो देखिए ये देखिए हमारे अप्राजिता में कितने सारे फ्लावर लगे हैं अभी दिसंबर का ही मन चल रहा है ये देखिए बहुत सारे फ्लावर लगे हैं अंदर अंदर हैं दिखाई पढ़ रहे हैं आप देखेंगे गौर से तो आपको दिखाई पढ़ेंगे तो पहली बात आप इसको जहां भी लगाए हैं तो इसकी मिट्टी हमेशा भुर भुरी बनाए रखें और अगर पानी ज्यादा रुखता है तो इसमें ड्रेनेज होल सही कर लें और इसकी क्योंकि इसमें विंटर सीजन में पानी एक बार दे देंगे तो अगर जरा भी हो ड्रेनेज होल गड़ बड़ रहा तो आपका ये प्लांट पानी की वज़े से खराब हो जाएगा हपते में एक बार खुडाई जरूर करें खुर्पी की मदद से आप इसकी मिट्टी को उपर से नीचे नीचे से उपर कर दिए जिससे इसको भरपूर आक्शिजन मिल सके और पौधे की जड़े अच्छे से सांस ले सके आप इसको ऐसी जगे रखें जहां 4-5 घंटे की भर भरपूर धूपाए जैसे की जब तक कि सीट लहरी नहीं चल रही है तब तक आपका ये पौधा भरपूर फ्लावरिंग करें आपको फूल देता रहे और इसके जो भी बीज ज़्यादा बन रहे हैं फ्लावरिंग होगी तो बीज बनेंगे ही बीज अगर बनते हैं तो एनरजी बनी रहेगी और इसमें काफी फ्लावरिंग होती रहेगी इसके फूलों की चाय भी बनती है जो की बहुती स्वास्त के लिए लाबदैक होती है तीन चार फूलों को आप लेके अपने चाय गरम पानी में डालके चाय बना के पी सकते हैं सुबर सुबर बहुती फा सीजन के लिए जैसे कि आप इसके बीजों को लेकर के सुखा करके अगले सीजन में आप इस्तमाल कर सकें माल लीजिए आपका पौदा खराब हो जाता है तो आप नए बीज भी से नए पौदे तयार कर सकते हैं तो फ्रेंड्स इसमें फ्लावरिंग के लिए आप सर्सों की ख दिगा कर दो दिन तक रखें उसके बाद इसकी जड़ों में डाल दें तो इसमें गर्मी बनी रहेगी और ये पौधा आपका फ्लावरिंग करता रहेगा तो इसको ठंड का असर कम होगा तो इसको महीने में एक बार आप सर्सों की खली दे दें जब बहुत अधिक ठंड प इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी तो आप फिर से इसमें सर्सों की खली 100 ग्राम दे दें देखिए फिर से इसी प्रकासिव फ्लावरिंग इसमें होने लगेगी और अगर आप कैमिकल फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो आप एनपी के दे सकते हैं तब इसमें भर-भर के फ्लावरिंग होती है और डिये पी भी दे सकते हैं 4-5 दाने दे देंगे या वर्मी कंपोस सब 20 में भर-भर के फ्लावरिंग होती है तो फ्रेंड्स इसमें इस पौदे के लिए धूप बहुत ही जरूरी है तो धूप में इसको अवश यही रखें क्योंकि बिना धूप कि ये आप कितना भी फर्टिलाइजर देंगे तो ये इतनी फ्लावरिंग नहीं करेगा वाच्छे गंती की धूप अवश्य मेली इसे तब ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है ये जनवरी तक जब तक बहुत ज़्यादा ठंड नहीं पड़ेगी तब तक ये जब विंटर सीजन शुरू हो जाए बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लगे सीत लहरी तब भी इसको धूप में ही आप सिफ्ट करें जैसे कि ये पौधा विंटर सीजन में सीत लहर के कारण खराब नहो जाए इस बात का ध्यान रखें तो अपने पौधे को आप धूप म ही एकदम रखें जैसे कि इसमें किसी प्रकार का कोल्ड अटैक नहों और ये पौधा बचा रहे और फरवरी मार्च में फिर से ये ग्रोध कर सके देखिए हम इसको टब में एक लगा रखे हैं और ये देखिए मेरा दूसरा प्लांट है ये भी बहुत अच्छे से फ्लाव पांच घंटे की दूप यहां पर आती है ये करीब 15 इंच के गंबले में लगा हुआ है तो आप राजिता को जितने बड़े गंबले में आप लगाएंगे उतने अच्छे से ये सर्वाइब करता है तो आप ये भी ध्यान रखें कि थोड़े बड़े गंबले में या आप यह बहुत ही हाड़ी प्रांट होता है जो आपके गार्डन में पूरे साल फ्रावर देता है यही दो महीने छोड़के देखिए दिसंबर में भी यह फ्लावरिंग कर रहा है जन्वरी फर्वरी छोड़के फर्वरी के लाजच से फिर से इसमें फ्लावरींग होने अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक करिएगा शेयर करिएगा सब्सक्राइब करिएगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद